Hi everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपको बताने वाली हूँ KARWA CHAUTH MAKEUP step by step, जो कि आप न्यूली मैरिड हो तो आप ये मेकअप क्रिएट कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं हम वीडियो। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे स्मैश बॉक्स का प्राइमर लेंगे या कोई भी आप ले सकते हो जो भी आपके पास है। और एक अच्छा फाउंडेशन लग जाता है, इससे आप, आपके पोर्स जो हैं वो बिल्कुल मिनिमाइज़ हो जाते हैं प्राइमर लगाने से, तो हमारा फाउंडेशन बहुत अच्छा लगता है लगाने के बाद और अच्छी तरह ब्लेंड भी हो जाता है। तो मैं उससे ए फाउंडेशन लगाने से पहले मैं एक ये स्ट्रॉबिंग क्रीम है, आप कोई भी स्ट्रॉबिंग क्रीम ले सकते हो या स्किप कर सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है। मैं मेबेलिन की स्ट्रॉबिंग क्रीम यूज़ करूँगी और अपने ग्लोई लुक देने के लिए, और हमारा स्पेशल दिन होता है आज का करवा चौथ का दिन, तो हम ग्लोई लुक देने के लिए ये मैं यूज़ करूँगी आज, जो कि मेरा अच्छा सा एक ग्लो करे फेस, नेचुरल लुक दे। तो ये मैं पूरे फेस पे स्ट्रॉबिंग क्रीम मैं अच्छी तरह स्प्रेड कर लूँगी पूरे फेस में। और ये देख सकते हो आप ग्लोई लुक अभी से ही एक लेयर आ गई है। और इसके बाद हम मेबेलिन और मैं कलर पॉप का दोनों मिक्स मैच करके फाउंडेशन अप्लाई करूँगी। और ये फाउंडेशन मैं इसलिए अप्लाई दोनों मिक्स कर रही हूँ क्योंकि एक थोड़ा सा डार्क शेड है मेरा, येलोइश टोन में है, तो बहुत ज़्यादा येलोइश हो जाता है, तो इसलिए मैं मिक्स करके मैच करके मैं लगा लेती हूँ। तो ये देखो बहुत अच्छा मेरा सेम कलर कुछ कुछ हो गया है और थोड़ा सा लाइट ही टोन होना चाहिए अपने मेकअप के लिए, क्योंकि हमने उसके बाद कंटूरिंग करना होता है, तो इसलिए हमें आ, कोई ज़्यादा डार्क कलर नहीं यूज़ करना चाहिए फाउंडेशन का। अपने बिल्कुल सेम कलर यूज़ करना चाहिए फेस के अकॉर्डिंग, एक टोन चाहे लाइट हो जाए कोई बात नहीं। तो मैं एक अच्छी तरह ब्लेंड कर रही हूँ स्पॉन्ज से। ये है मैक का स्पॉन्ज जो कि बहुत अच्छा है। इसको मैंने गीला किया है, उसको निचोड़ के अच्छी तरह मैं इसको स्प्रेड कर रही हूँ पूरे फेस में, फाउंडेशन लग, लगा रही हूँ। और आप कोई भी स्पॉन्ज यूज़ कर सकते हो, मैं ये वाला यूज़ कर रही हूँ। और पूरे फेस को मैंने अच्छी तरह कवर कर लिया है। ये फुल कवरेज फाउंडेशन है एक तरीके से। तो आप अब आईब्रोज़ के ऊपर जाएंगे। आईब्रो आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। मैं अनास्तासिया की ब्राउ यूज़ कर रही हूँ क्योंकि इस ये मेरी फेवरेट है और अच्छा पिगमेंटेशन है इसमें। और आप कोई भी ले सकते हो क्योंकि आजकल बहुत अच्छे ब्राउ पेंसिल्स आ रही हैं, तो आप वो भी ले सकते हो। स्पूली की मदद से मैं अच्छे से इसको ब्लेंड कर दूंगी, जो मैंने अच्छी तरह हार्श लाइन जैसे दिखती है, ओड लगता है, तो नेचुरल लुक देने के लिए मैं स्पूली की मदद ज़रूर लूँगी। और इसके बाद ये मेरा फेवरेट कंसीलर है एले गर्ल का, और येलो करेक्टर है, बहुत अच्छा कंसीलर है। और अपनी आई लिड एरिया और अपनी आईब्रो की ला, लाइन इसलिए क्रिएट कर रही हूँ क्योंकि ये अच्छी तरह क्लीन कर लूँ मैं अपनी ना आईब्रो को तो ताकि वो अच्छा सा लुक दे दे मेरे आईब्रो को। तो ये अच्छी तरह ब्लेंड कर लूँगी उसी से ही। आप ब्रश की मदद से भी यूज़ कर सकते हो क्योंकि कंसीलर ब्रश भी आते हैं बहुत अच्छे से तो आप अच्छी तरह ब्लेंड कर लेंगे और मैं इस स्पॉन्ज से ही ब्लेंड कर रही हूँ। तो ये आप देख सकते हो अच्छी तरह मैंने ब्लेंड कर लिया है। काफ़ी अच्छे से आपने जब आपको लग रहा है कि अगर ज़रूरत है कंसीलर की फाउंडेशन के बाद तो आप लगा सकते हो कंसीलर जो मैंने वही वाला यूज़ किया है येलो करेक्टर एले गर्ल का। काफ़ी अच्छा हाईलाइट अगर देनी हो तो बिल्कुल थोड़ा थोड़ा लगा सकते हो, ज़रूरी नहीं है भर भर के लगाना है। और अच्छा सा लुक देना है तो पूरा सारा लुक पूरा अच्छे से ही करना ज़रूरी होता है, इसलिए कंसीलर भी लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैं अपने नेक एरिया को भी नहीं भूलूँगी बिल्कुल भी, क्योंकि वो बिल्कुल अलग-अलग लगता है इसलिए। अब है अच्छी तरह आप जानते ही हैं नेक्स्ट स्टेप होता है कि पाउडर लगाने की बारी। ये लूज़ पाउडर है, मैं स्टे क्वर्की का यूज़ करती हूँ, अच्छा पाउडर है, आप कोई भी यूज़ कर सकते हो जो आपके पास है। और मैं इसको हाईलाइट करूँगी और इसको बेक करने के लिए छोड़ दूँगी ऐसे कि ऐसे ही। फिर हम आई लुक क्रिएट करेंगे जब तक हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे पाउडर को। अब मैं टेप की मदद से एक अच्छी सी हार्श लाइन सी बहुत विंग सा निकल जाए तो इसलिए मैंने ये टेप लगाई है, ताकि आपको भी बहुत इजी होगा। अगर टेप लगा लोगे ना तो आपको बहुत इजी हो जाएगा, नहीं तो वो ब्लेंड नहीं हो पाता है ना अच्छे से, तो इसलिए आपका फैला फैला लुक हो जाता है आई शेडो का। तो मैं आपको ज़रूर सजेस्ट करूँगी कि आप टेप लगा के अच्छा सा कोई भी कलर लेके आप ब्लेंड करते हो तो बहुत अच्छा विंग्स निकल के आता है। तो मैं ये ऑरेंजिश थोड़ा सा ब्राउनिश कलर है तो मैं इसको अच्छी तरह जैसे लाइनर लगाते हैं ना जहाँ पे, मैं वहीं पर बिल्कुल अच्छी तरह इसको ब्लेंड कर रही हूँ ताकि अच्छी तरह एक लुक क्रिएट हो। इसमें मैं थोड़ा सा स्मोकी लुक दे रही हूँ, थोड़ा ब्राउनिश लुक दूँगी मैं आज। तो मेरे को ये थोड़ा सा लुक ना, ये हर चाहे कोई भी आपने ड्रेस पहनी हो, साड़ी पहनी हो, सूट, कोई भी गाउन पहना हो, तो इस पर ये वाला स्मोकी आई सब पे सूट करता है। इसलिए मैं कुछ इस टाइप का लुक कर रही हूँ ताकि वो कोई भी कलर और कोई भी ड्रेस पे चल जाए। तो ये थोड़ा सा लाइट लाइट पीची कलर लेके उसको ब्लेंड करूँगी जो मैंने ब्राउन कलर लगाया है।
तो आप देख सकते हैं ये वाला लाइट कलर मैं अच्छी तरह ब्लेंड करते हुए लगा रही हूँ। और अब थोड़ा सा मैंने उसका ब्राउनिश कलर जो मैंने लिया था, थोड़ा सा डार्क कलर लेके उससे अब उसको उसी लाइन पे मैं अच्छी तरह ब्लेंड कर लूँगी। हमेशा आउटर कॉर्नर से इनर कॉर्नर की तरफ ही आप आई शेडो को प्रोडक्ट रखें और ब्रश रखें और इनर कॉर्नर की तरफ जाएं और ब्लेंड करना है अच्छे से। आप ब्रश जो भी है आपके पास वो यूज़ कर सकते हो, कुछ मेरी तरह देख सकते हो कि इस टाइप का होना चाहिए। और अब मैं ब्लैक कलर लेके उसको जहाँ पे टेप रखी है ना, वहीं पर टेप लगी हुई वहीं पर ज़्यादा हमने फोकस करना है क्योंकि विंग्स हमें वहीं निकलने हैं। तो उस पर अच्छी तरह आप देख सकते हो मैं ब्लेंड कर रही हूँ। और काजल जैसे जहाँ हम लाइनर लगाते हैं वहाँ पे मैं अच्छी तरह स्मज करती जा रही हूँ। अब नेक्स्ट स्टेप है, आप काजल यूज़ करोगे या आप लाइनर यूज़ कर सकते हो कोई भी, बट मैं यहाँ पे जेल लाइनर यूज़ कर रही हूँ स्टे क्वर्की का। आप कोई भी लाइनर यूज़ कर सकते हो, बट जेल लाइनर में ना स्मज बहुत अच्छा हो जाता है जो आगे मैं करने वाली हूँ। तो मैं एक कोई भी कैसा भी आप लाइनर लगा लेंगे, ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत ही क्लियर लाइनर एक आना चाहिए, क्योंकि अब मैं भी इसको ब्लैक आई शेडो लेके स्मज करने वाली हूँ, इसलिए मैं ऐसे ही कोई भी कैसा भी लाइनर लगा लेंगे आप। तो इस टाइप से मैं लाइनर लगा लूँगी। ये मैक का मैं ब्रश यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। अब मैं इसको ब्लैक कलर लेके अब वो लाइनर जो हार्श दिख रहा है, जो लाइन दिख रही है एक लाइनर की, उसको स्मज करूँगी, जो कि स्मोकी लुक अब बहुत अच्छा तरीके से देता है। और ये देख सकते हो आप, मैं उसी के ऊपर ही जा रही हूँ और ब्लैक आई शेडो लेके आई लाइनर पे लगा रही हूँ ताकि एक बेस तैयार हो जाए और एक स्मोकी लुक दे, जो कि ये हर आ, किसी के ऊपर भी आप, चाहे आपका फेयर कलर हो चाहे डार्क कलर हो चाहे कोई भी, ये वाला मेकअप ना हर किसी के ऊपर सूट करता है। तो मैंने अच्छी तरह ब्लेंड कर लिया है। अब मैं इनर कॉर्नर पे हल्का सा गोल्डन कलर लगा रही हूँ इनर कॉर्नर पे, जैसे कि चल रहा है। अब है हमारी टेप रिमूव करने की बारी, जो कि आप विंग्स देख सकते हो बहुत अच्छे तरीके से आते हैं। और ये सेम टेप लगाना चाहिए, नहीं तो ऊपर नीचे हो सकता है। टेप का बहुत अच्छे से ध्यान करें। अब लोअर लैश पे मैंने लगाया था पर्पल का आई शेडो, और अब मैं काजल लगा रही हूँ पर्पल का। और ये देख सकते हो आप, मैंने काजल लगाया ब्लैक कलर का, उसमें मैंने ब्राउन कलर लगाया था लोअर लैश पे। अब ये जो वाइट लाइन दिख रही है ना हमारी, जो बीच में काजल और लोअर लैश के बीच में जो दिखती है थोड़ी सी वाइट, उसको ना मैं अच्छी तरह अच्छी तरह ब्लेंड करके उसको भर लूँगी। वाइट कलर जो, वाइट कलर नहीं, वाइट लाइन जो दिखती है, तो अच्छी तरह मैंने स्मज कर लिया है। अब मैं इसी को गोल्डन कलर लेके जो ये थोड़ा सा खाली दिख रहा है ना आपका इनर कॉर्नर, वो मैं उस पर गोल्डन कलर कर लूँगी। अब वो जो मैंने बेक किया था अपना पाउडर, तो उसको डस्ट ऑफ कर देंगे और अब देख सकते हो आप ये लुक कितना अच्छा क्रिएट हुआ है। और मैं अपने सारे जो जो मैंने जहाँ जहाँ पाउडर लगाया था वो मैंने डस्ट ऑफ कर दिया है। अब ये है Huda Beauty, sorry Hoola Benefit bronzer, बहुत अच्छा है, आप ले सकते हो, बहुत बहुत अच्छा है। और ये आप जहाँ जहाँ मैं कर रही हूँ कंटोरिंग वैसे आप कर सकते हो। आज मैं ये कंटोरिंग यूज़ कर रही हूँ, अब बाकी मैं दिन क्रीमी कंटोर यूज़ करती हूँ। अब आप ये देख सकते हो नोज़ और चीक और फोरहेड पे, और आप सारी जगह आप कंटोरिंग कर सकते हो। अब ये कलर बार का बहुत अच्छा मेरा फेवरेट कलर है ये ब्लशर का, जो कि मैं मिलता जुलता लगाऊंगी ना, पिंक कलर लगाएंगे तो बहुत ओवर लगेगा, इसलिए मैंने वही ब्राउनिश कलर लगाया है। अब ओफ्रा का हाइलाइटर जो कि सबका मेन पार्ट है, आप फेवरेट पार्ट और मेन पार्ट जो कि हाइलाइटर है, तो वो लगा लेंगे। ओफ्रा का आपके पास जो भी होगा वो लगा सकते हैं। अब मैं बेनिफिट का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ बैड गर्ल बैंग का, तो ये आप देख सकते हो। ईज़िली धीरे धीरे लगा रही हूँ क्योंकि ना ये बहुत जल्दी से आँख में लग जाता है, तो धीरे धीरे लगा रही हूँ। ये स्पीड है मेरे फ़ोन में, तो थोड़ा देख के लगाएं। तो अब मैं शुगर का लिप कलर यूज़ कर रही हूँ, लिपस्टिक, जो कि मैं अपने हल्का सा ना पिंकिश शेड दे दिया है। जो मेरे थोड़े से डार्क कलर लग रहे थे ना लिप्स के, तो थोड़ा सा पिंक कलर का शेड दे दिया। उसके बाद मैंने एक स्टेपिंग आउट करके एक स्मैश बॉक्स का लिप कलर है, जो कि मैं लिक्विड वो है ये लिपस्टिक, तो वो लगाऊंगी।
सो गाइज़ ये है मेरा आज का KARWA CHAUTH MAKEUP LOOK, जो कि आप क्रिएट कर सकते हो। बहुत ही इजी सिंपल तरीके से मैंने एक एक स्टेप बाय स्टेप बताया है। और आप ज़रूर बता सकते हैं कमेंट करके ये आपको वीडियो कैसी लगी, और अगर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय गाइस।